दोस्तों, अगर आपकी चेकबुक से आप खुद ही अपने पैसे निकालना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। दोस्तों, ये हमारे पास चेकबुक है। ये चेकबुक जो है मेरी है। उसके बाद मुझको ही जो है पैसे निकालने हैं चेक से, खुद के पैसे मेरे को निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, कैसे फेल करेंगे चेक को, सारा कुछ हम बताने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिएगा। सो दोस्तों, यहाँ पर फर्स्ट कॉलम यहाँ पर दिख रहा है पे का। तो पे में आपको क्या करना है कि पे में आपको सेल्फ यहाँ पर लिखना है। पे में आपको सेल्फ लिखना है। सेल्फ का मतलब ये होता है कि स्वयं। अगर आप हिंदी में इसको फिल कर रहे हो तो आप स्वयं लिख सकते हो, ठीक है। पे से बिल्कुल अटैचमेंट करके ही इसको लिखना है। उसके बाद एक लाइन आपको खींच देना है ताकि इसका कोई मिस यूज ना कर सके। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आता है रुपीज़ का, कितने पैसे आपको निकालना है। तो चलिए हमको यहाँ पे आपको रुपीज़ डालना। सो यहाँ पर आपको लिखना है कितना पैसा आपको निकालना है। मान लो हमने यहाँ पर लिखे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ ओनली, पचास हज़ार रुपये हमको निकालना है। तो हमने यहाँ पर लिख दिया। उसके बाद फिर से क्रॉस लाइन आपको खींच देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अंकों में डालना है। तो यहाँ पर हमने अंकों में भी डाल दिया। उसके बाद फिर से एक लाइन खींच के डैश कर दिया है, जिससे कोई भी इसको आप जो है गलत यूज ना कर सके। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर सिंपली खुद का सिग्नेचर करना है आपका, ठीक है। आपका ही अकाउंट है और आपकी चेकबुक है, तो आपका सिग्नेचर यहाँ पर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर डेट लिख देना है, ठीक है। डेट आपको लिखना है तो वो तीन महीने के अंदर चेक का यूज कर लिया जाना चाहिए। देख सकते हो चेक डेट आपको कुछ इस तरीके से लिख देना है, यहाँ पर डे यूज कर, मंथ, उसके बाद ईयर। इतना लिखने के बाद क्या करना है आपको, आपका चेक यहाँ पर सिंपली फिल हो चुका है। अब इस चेक को आप काउंटर पे दे दीजिए, आपको वहाँ पर कैश दे दिया जाएगा। अगर आपके पास एसबीआई का चेक है और बाकी किसी भी बैंक का चेक है तो उस बैंक की किसी भी ब्रांच में आप चेक को यूज कर सकते हो। वहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ भी होता है payable at पर at all branches in India, ठीक है। तो इतना करने के बाद आप खुद के चेक से खुद, खुद ही पेमेंट निकाल सकते हो। तो ये था एक वीडियो, अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो ऐसी वीडियोस और देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।